Assalamu alaikum nursery class. Good morning. How are you? I hope you will be fine. I am your Urdu teacher. Take out your Urdu book. Open the page number 14. Today we will deliver lecture number 7. पढ़िए लिखिए। टॉपिक है हमारा आज से सा। क्या टॉपिक है हमारा आज? से सा। देखते हैं से सा से कौन कौन सी चीज़ें बनती हैं। से सा समर, से सा समर, से सा साबत। साबत का मतलब होता है पूरी चीज़ के वो चीज़ जो है वो टूटी हुई नहीं है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर आप एग देख रहे हैं, ये एग जो है ये बिल्कुल ठीक है, टूटा हुआ नहीं है। और इसके साथ ये एग देखें, ये टूटा हुआ है, इसको हम साबित नहीं कहेंगे। ये एग जो है ये बिल्कुल सही है, तो इसको हम क्या कहेंगे? साबत। से सा साबत, से सा साबत। कौन कौन सी चीज़ें बनती हैं से सा से? से सा समर, से सा साबुत। अब हम से सा को राइट करेंगे। से सा को राइट करने के लिए रेड डॉट के ऊपर पेंसिल रखेंगे और डॉट्स के ऊपर से को राइट कर देंगे। से के ऊपर कितने डॉट्स होते हैं? थ्री, वन टू थ्री। ये थ्री जो डॉट्स हैं से के ऊपर आते हैं। नेक्स्ट भी हम से को ऐसे ही राइट करेंगे, रेड डॉट पे पेंसिल रखेंगे, डॉट्स के ऊपर से को राइट कर देंगे। तो यहाँ पे डॉट्स नहीं लगे हुए, यहाँ पे हम रेड डॉट पे पेंसिल रखेंगे और लाइन के ऊपर से को राइट कर देंगे और इसके ऊपर थ्री डॉट्स लगाएंगे। तो ये जो बाकी के से सा हैं nursery क्लास, आपने इनको राइट करना है। नीचे देखिए रंग भरिए, यहाँ पर आप डिफरेंट चीज़ें बनी हुई नज़र आ रही हैं आपको। यहाँ पर जो सेसा है आपने उनमें कलर कर लेने हैं। यहाँ पर मैंगो है, आम है, सेसा है इसमें राइट किया हुआ है, इसमें आपने कलर करने हैं। यहाँ पर अंगूर हैं, सेसा राइट किया हुआ है, इधर आपने कलर करने हैं। और यहाँ पर बनाना जो है, केला है, इस पे से लिखा हुआ है, यहाँ पर कलर करने हैं। ओके nursery क्लास, आप ये प्रैक्टिस कीजिएगा। अलिफ से शीन तक आपने राइट करके देखना है और प्रैक्टिस करनी है अच्छे से। ओके, अल्लाह हाफिज़।